हेलो दोस्तों दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज कबीर दास जी का एक दोहा पढ़ा रही हूँ। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। तो चलो मैं शुरू करती हूँ। सोना सज्जन साधु जन, टूटी जुरे सौ बार, दुर्जन कुंभ कुम्हार के एके धका दरार। सबसे पहले कठिन शब्द बता देती हूँ, देख लीजिए। टूटी का मतलब होता है टूटकर, जुरे का मतलब होता है जुड़ना और कुम्हार का मतलब होता है मिट्टी के बर्तन बनाने वाला। एक मतलब एक और कुंभ का मतलब होता है घड़ा। इस दोहे में कबीरदास जी ने सज्जन और दुर्जन व्यक्ति के स्वभाव के अंतर के बारे में बताया है। सज्जन मतलब अच्छे लोग और दुर्जन मतलब बुरे लोग। कि जो अच्छे लोग होते हैं उनका स्वभाव सोने की तरह होता है। सोना मतलब गोल्ड की तरह होता है, जो बार बार टूट कर भी जुड़ जाता है। सज्जन लोग होते हैं वो टूटे रिश्तों को भी फिर से जोड़ लेते हैं और वे रिश्ते निभाने में विश्वास रखते हैं। जबकि जो दुर्जन लोग होते हैं, जो बुरे होते हैं, उनका स्वभाव दरार वाले मटके की तरह होता है, जो एक धक्के मारने पर ही फूट जाता है। दुर्जन लोग रिश्ते निभाने में बिल्कुल विश्वास नहीं रखते, बल्कि वे तोड़ने में विश्वास रखते हैं। ठीक है, अब इसका भावार्थ देख लीजिए। कबीरदास जी ने इस दोहे में सज्जन और दुर्जन व्यक्ति के स्वभाव का अंतर बताया है। सज्जन जोड़ने और दुर्जन तोड़ने की बुद्धि रखते हैं। सोना, सज्जन और साधु लोग रूठने पर भी बार बार जुड़ते रहते हैं। सज्जन लोग अच्छे लोगों से संबंध बनाकर उसे कायम रखते हैं, जबकि दुर्जन लोग टूटे हुए संबंध को तोड़ने में बिल्कुल भी संकोच नहीं करते। जैसे थोड़ी सी दरार वाले मटके को थोड़ा धक्का मारने पर ही मटका फूट जाता है। आशा करती हूँ कि आपको ये दोहा समझ में आ गया होगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। धन्यवाद।